हाय दोस्तों, तो जल्दी से अब हम आ जाते हैं GST Accounting में, जो कि इस बार के एग्जामिनेशन में बहुत बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अब हो सकता है कि इसके ऊपर आपको एक एक्सक्लूसिव क्वेश्चन दिखाई दे, या ये भी हो सकता है कि आपको पार्ट ऑफ द क्वेश्चन करके दिखाई दे। कहने का मतलब मे बी आरटीपी में जो इस तरह के इस बार के आरटीपी में जिस तरह का दिखा उस तरह का एक क्वेश्चन दिखेगा। journal entries में अलग-अलग तरह के journal entries मिक्स होंगे जिसमें जीएसटी का भी होगा। उसके अलावा मे बी ट्रायल बैलेंस के क्वेश्चन में जीएसटी आ जाए। मे बी ये भी हो सकता है कि आपको फाइनल अकाउंट्स के क्वेश्चन में जीएसटी का नाम दिखाई दे, इनपुट आउटपुट जीएसटी सब कुछ। तो ये इस तरह से जीएसटी के ऊपर क्वेश्चन बिल्कुल एक्सपेक्टेड है एग्जामिनेशन में। तो जल्दी से एक बार क्विकली रिवाइज कर देते हैं, एकदम cut to cut point to point जो रिक्वायर्ड है, दैट्स इट, सीधी बात, नो बकवास, लेट्स गो। सो सर जी, सबसे पहली बात गुड्स एंड सर्विस टैक्स की अगर मैं बात कर रहा हूं तो this is on goods and services. अब सबसे पहले अगर मैं किसी से कुछ खरीद रहा हूं तो it can be a goods, it can be an asset, correct. मैं गुड्स भी खरीद सकता हूं, मैं एसेट भी खरीद सकता हूं, राइट, दोनों में जीएसटी लगने वाला है। या अगर मैं आगे वाले से कोई सर्विस ले रहा हूं तो मैं तो उसे एक एक्सपेंस करके रिकॉग्नाइज करूंगा ना, उस पे भी जीएसटी लगने वाला है, राइट। इसी तरह से मैं किसी को कुछ सामान बेच भी सकता हूं, it can be goods, right. मैं बेच रहा हूं तो मेरे लिए तो गुड्स ही होगा, एसेट थोड़ी बोलूंगा, ठीक है। अब मैं अगर गुड्स बेच रहा हूं या मे बी अगर मैं कोई, अ, सर्विस प्रोवाइड कर रहा हूं तो यहां पर मैं उसे रिकॉग्नाइज करूंगा एज माय इनकम, या तो सेल्स या तो इनकम, तो इसके ऊपर भी जीएसटी लगने वाला है, राइट, ओके। अब अगर मैं जीएसटी की बात कर रहा हूं तो यहां पे जीएसटी क्या हो रहा है, जरा आराम से इसको समझने की कोशिश करते हैं, एक एक करके देखते हैं। सर देखिए, अकाउंटिंग में सबसे पहले मैं तो, मैंने या तो गुड्स खरीदा तो मैंने उसे परचेज अकाउंट में डेबिट किया, या मैं कोई सर्विस प्रोवाइड किया कर रहा है तो मैंने उसे एक्सपेंस करके रिकॉग्नाइज कर लिया, या मैंने कोई असेट खरीदा तो असेट करके रिकॉग्नाइज कर लिया, एज द केस में भी, राइट। मैं इसे डेबिट कर देता हूं नॉर्मली स्पीकिंग, और मैं क्रेडिट कर देता हूं मेरे क्रेडिटर को, या अगर पैसे दे रही तो कैश एंड बैंक, राइट। अब नॉर्मली स्पीकिंग अगर मैंने मान के चलो पचास हजार रुपए का कुछ भी खरीदा तो पचास हजार से परचेज या एक्सपेंस असेट डेबिट करूंगा और क्रेडिट कर दूंगा कैश बैंक या, आ, क्रेडिटर के अकाउंट में, करेक्ट, ओके। अब यहां पे सरकार आ जाता है बीच में, बोलो भाई तुम आपस में तो पचास हजार का लेन देन कर ही रहे हो, तो इसमें जो मेरे पैसे वो भी ले लो भाई, है ना। तो ये किसके ऊपर जिम्मेदारी डालता है? सेलर के ऊपर। तो seller collects the GST from the buyer, who is bearing it? The buyer is bearing it, right? और वो जीएसटी किसके पास चला जाता है? सरकार के पास, ठीक है। अब लेट्स ट्राई टू अंडरस्टैंड, यहां पे बायर बोले तो the consumer, the final consumer has to bear it. If you are a buyer, if you are a businessman, then in that case if it is a B to B transaction, then in that case you can claim the benefit of that GST, ठीक है। तो अभी फिलहाल हम लोग ये बी टू बी ट्रांजैक्शन ही देख रहे हैं कि सर एज अ बिजनेस अगर मान के चलो मैंने कुछ भी खरीदा तो उसके ऊपर खरीदा ना, मुझे जीएसटी तो बेयर करना पड़ेगा, लेकिन मैं इसे वसूल करूंगा, रिकवर करूंगा फ्रॉम माय कस्टमर। तो जब मैं इनपुट जीएसटी भर रहा हूं, मेरे दिमाग में है कि भाई ये मैं भर तो रहा हूं लेकिन ये मेरा नहीं है, ये मैं कंज्यूमर से वसूल करूंगा, तो इसलिए इसको मैं रिकॉग्नाइज करूंगा एज एन इनपुट जीएसटी, जो कि मेरे लिए क्या हो जाएगा, एक असेट, राइट। अब इस इनपुट जीएसटी को सीधे सीधे ऐसे नहीं लिखा जाता, ये हमें नजर आएगा इन द फॉर्म ऑफ या तो इनपुट आईजीएसटी या तो input CGST and input SGST. Input SGST की जगह कभी-कभार इनपुट यूटीजीएसटी करके भी दिखाई दे सकता है। फर्क क्या है sir? SGST state, UT union territory, that's it, nothing else. Okay sir ये कैसे होगा सर, कैसे समझ में आएगा? सर जी अगर सेल जिस स्टेट में हुआ उसी स्टेट में परचेज हुआ, सेम स्टेट में डील हो रहा है, तो इसे कहा जाता है intra state sale. Intra state अगर सेम स्टेट में है तो वहां पे दो तरह के टैक्स लगते हैं, एक होता है सीजीएसटी, एक होता है एसजीएसटी, राइट। अब ये कितना होगा सर? मान के चलिए अठारह परसेंट रेट है तो फिर सीजीएसटी नौ परसेंट, एसजीएसटी नौ परसेंट। अगर बारह परसेंट रेट है, सीजीएसटी छह परसेंट, एसजीएसटी छह परसेंट, एज सिंपल एज दैट, ठीक है। ओके, अब आईजीएसटी कब आएगा sir? When it is an inter state sale, जब दो अलग अलग स्टेट इन्वॉल्व है। सर एक स्टेट से सेल हुआ, बायर किसी और स्टेट में है, अब अगर ऐसा हो रहा है then in that case CGST SGST की जगह वहां पे क्या नाम यूज होगा? इंटीग्रेटेड जीएसटी, आईजीएसटी, ठीक है। हालांकि बंटवारा इसमें भी वैसे ही होता है, लेकिन इस तरह से कलेक्ट किया जाएगा, ठीक है। ओके डन। अब मुझे क्या करना है सर? मुझे परचेज को तो डेबिट कर देना है सर, परचेज या एक्सपेंस या असेट को साथ यहीं पे जैसे मान लो पचास हजार रुपए का है तो पचास हजार मैंने यहाँ पे डेबिट तो कर दिया, लेकिन जो एटीन परसेंट है that is additionally collected for the सरकार, है ना, तो वो भी मेरे जेब से जा रहे हैं, इसलिए वो डेबिट होंगे रेस्पेक्टिव अकाउंट में, may be input GST, may be input CGST, may be input SGST, as the case में भी। तो मेरे क्रेडिटर अकाउंट में जो क्रेडिट होगा वो इन सबका टोटल होगा, किन सबका? मेरे परचेस का या IGST, CGST, SGST as case में भी, इन सबका total will be credited to the creditor या cash and bank, correct. So this is the journal entry for purchases. ये हो गया input GST which will be recognized in my books as an asset, right? अब इसी तरह से अगर मैं सेल या किसी और तरह का कोई इनकम कमा रहा हूं, ठीक है, तो वहां पे नॉर्मली क्या जर्नल एंट्री दिमाग में आ रहा है सर? कैश या बैंक होगा डेबिट या डेटर होगा डेबिट और सेल्स या इनकम अकाउंट हो जाएगा क्रेडिट, करेक्ट। तो जैसे ये हो रहा है, यहां पर हम लोग बायर से कलेक्ट कर रहे हैं something additional which is the GST, जो मुझे सरकार को देना है, तो इसे मुझे रिकॉग्नाइज करना होगा। पैसे मेरे पास आ तो रहे लेकिन ये मेरे नहीं है, ये मुझे सरकार को देना है, तो इसे हम लोग रिकॉग्नाइज करते हैं as a liability called as output GST, right. तो यहां पे मैं अलग से बनाऊंगा आउटपुट जीएसटी अकाउंट, लेकिन अगेन जैसा अभी कहा था, यहां पे आउटपुट जीएसटी की जगह तीन नाम आएंगे, आउटपुट आईजीएसटी या आउटपुट सीजीएसटी या आउटपुट एसजीएसटी या ऑल्टरनेटिवली यूटीजीएसटी, करेक्ट। अब होगा क्या? Again the same thing sir, अगर सेम स्टेट में है then CGST and SGST दोनों आएंगे, output CGST output SGST. Sir दो अलग अलग स्टेट इन्वॉल्व है तो output IGST, right? Okay sir. अब क्या होगा सर? सर मैंने तो यही सेल्स को क्रेडिट करना है, इनकम को क्रेडिट करना है, है ना, और साथ ही साथ मेरे कैश बैंक या डेटर को डेबिट करना है, लेकिन यहां पर हम लोग कुछ एक्स्ट्रा पैसा कलेक्ट करेंगे जो सरकार को पहुंचाना है, राइट? तो हम लोग सेल का पैसा, हमारा पैसा प्लस जीएसटी का पैसा, ये भी कलेक्ट करेंगे एंड उसे मैं रिकॉग्नाइज करके रखूंगा as a liability, liability towards IGST या सीजीएसटी या SGST, right? So this is what is the basic journal entry. जब भी खर्चा रिकॉग्नाइज किया, खर्चा या असेट के साथ में आपको रिकॉग्नाइज कर लेना है इनपुट जीएसटी। कौन सा सर? अगर इंटरस्टेट है तो, तो आईजीएसटी, और अगर सेम स्टेट में है तो सीजीएसटी एंड एसजीएसटी, राइट? और इसी तरह से जैसे ही मैंने कोई इनकम रिकॉग्नाइज किया तो इनकम को क्रेडिट करने के साथ साथ मैं उसको क्रेडिट कर दूंगा आउटपुट जीएसटी में, which can be in output IGST अगर इंटरस्टेट है तो, और सेम स्टेट में है तो output CGST and output SGST, as simple as that. ठीक है, ओके सर। ये होने के बाद आप देखते हैं रिवर्सल ऑफ जीएसटी। रिवर्सल कैसे होता है सर? सिंपल है सर, बहुत इजी है, आपको रट्टा नहीं मारना, आपको सीधा सीधा याद रखना है। जैसे मान के चलो मैंने परचेज किया, ठीक है, परचेज करके मैंने इसे डेबिट करके रख दिया। अब किसी कारणवश मुझे इस परचेज को कैंसिल करना पड़ा बाय क्रेडिटिंग इट. सर ऐसा होता है? क्यों नहीं होता भाई? परचेज रिटर्न किया, भले आप परचेज में क्रेडिट नहीं करते हो लेकिन उसके कॉन्ट्रा अकाउंट यानी परचेज रिटर्न में क्रेडिट करते हो। या ऑल्टरनेटिवली सोच के देखो, गुड्स लॉस्ट बाय फायर या फ्री सैंपल्स डिस्ट्रीब्यूशन, आप परचेज में क्रेडिट करते हो ना। तो जब आपने परचेज को रिवर्स किया, उस परचेज के ऊपर जो इनपुट जीएसटी हम लोगों ने क्लेम करके रखा था एज एन एसेट के मैं इसको एडजस्ट करूंगा आगे चल के, उस इनपुट जीएसटी को भी एग्जैक्टली परचेज को जैसे रिवर्स किया वैसे ही आपको इसे भी रिवर्स करना पड़ेगा, राइट? तो अगर आपको किसी कारणवश परचेज को क्रेडिट करना पड़ गया तो उस परचेज में क्लेम किए हुए इनपुट जीएसटी को भी आपको रिवर्स करना पड़ेगा, राइट? यस सर। अब इसी तरह से जरा सोच के देखो कौन से कौन से ऐसे ट्रांजैक्शन होंगे, दिमाग में लाओ, परचेज रिटर्न या फ्री सैंपल्स डिस्ट्रीब्यूशन या goods distributed as free samples या सॉरी वही सेम का लॉस बाय फायर या मान के चलो ड्राइंग्स या एनी सच थिंग, ऐसे सारे एक्टिविटीज में आपको जीएसटी को रिवर्स करना पड़ेगा, राइट? इसी तरह से आउटपुट जीएसटी, आउटपुट जीएसटी में भी सेम चीज सर, अगर सेल किया सपोज इस तरह से, है ना, तो सेल को भी मान के चलो मुझे डेबिट करना पड़ा, उल्टा करना पड़ा, रिवर्स करना पड़ा। सर कैसे sir? Sir sales return, simple simple सा एग्जांपल, मुझे इसे डेबिट करना पड़ गया, तो सर इसके ऊपर का जो मैंने आउटपुट जीएसटी रिकॉग्नाइज करना करके रखा हुआ है, चाहे वो सीजीएसटी हो, एसजीएसटी हो या आईजीएसटी हो, मुझे उसे भी क्या करना होगा, उसे भी मुझे रिवर्स करना पड़ेगा, राइट? क्लियर? यस सर, ये हुआ रिवर्सल। ओके, अब इसी तरह से one last but definitely one of the most important things is GST utilization. तो ये यूटिलाइजेशन में आपको याद रखना है कि sir output GST is my liability, ठीक है। अब लायबिलिटी है तो मुझे पैसे देने पड़ेंगे, नो सर वेट, मैं बी टू बी ट्रांजैक्शन में हूं, तो मेरा जो भी आउटपुट जीएसटी है मैं पहले देखूंगा कि उसके ऊपर मैंने ऑलरेडी कुछ जीएसटी भर के रखा हुआ है क्या in the form of input GST. तो ये आउटपुट जीएसटी पे करने से पहले मैं उसे एडजस्ट करूंगा, सेट ऑफ करूंगा फ्रॉम माय इनपुट जीएसटी। जैसे मुझे पांच सौ रुपए का आउटपुट जीएसटी देना है और मेरे पास मान के चलो तीन सौ रुपए का इनपुट जीएसटी है, सो सर पांच सौ में से तीन सौ तो पहले ही भरे हुए हैं, तो मैं अभी सिर्फ दो सौ रुपए भरूंगा। तो this is what is called as settlement, है ना, या इसी को कहते हैं input tax credit, adjustment of input tax credit, ठीक है। लेकिन किसी भी इनपुट टैक्स को किसी भी आउटपुट टैक्स के लिए मैं एडजस्ट कर सकता हूं क्या? मैं किसी भी एसेट को किसी भी लायबिलिटी के लिए एडजस्ट कर सकता हूं क्या? सोचना पड़ेगा। तो यही देख रहे हैं हम लोग यहाँ पे, ठीक है। तो देखिए मैंने यहाँ पे क्या किया, मैंने यहाँ एक तरफ लिख के रखा है आउटपुट जीएसटी, ठीक है, और दूसरी तरफ लिख के रखा है इनपुट जीएसटी। तो क्या ये एडजस्ट हो सकता है? एक एक करके देखते हैं। सर सबसे पहले आ जाता है आईजीएसटी में, ठीक है। मुझे आउटपुट आईजीएसटी का लायबिलिटी देखना है, तो आउटपुट आईजीएसटी अगर मुझे देने का है तो मैं सबसे पहले देखूंगा क्या मेरे पास कुछ आउटपुट सॉरी इनपुट आईजीएसटी है। तो आउटपुट आईजीएसटी को मैं पहले सेटल करूंगा फ्रॉम द इनपुट आईजीएसटी, अगर है एडजस्ट कर लो, ठीक है। सर नहीं है या कम है तो क्या मैं इनपुट सीजीएसटी को यूज कर सकता हूं to settle output IGST? Yes sir, बिल्कुल कर सकता हूं, ठीक है। मान के चलो मेरा आउटपुट आईजीएसटी है पांच सौ रुपए और मेरे पास इनपुट आईजीएसटी सिर्फ दो सौ रुपए ही है, तो सर मेरे को अभी भी तीन सौ रुपए देने हैं, है ना। तो वो तीन सौ रुपए मैं कहां से देख दूंगा? इसके लिए मैं देखूंगा कि क्या मेरे पास कुछ इनपुट सीजीएसटी है या कुछ इनपुट एसजीएसटी है। मान के चलो मेरे पास इनपुट सीजीएसटी, एसजीएसटी, एसजीएसटी है, देन इन तीन सौ रुपए को मैं वहां से पे कर सकता हूं, वहां से एडजस्ट कर सकता हूं। So input CGST and SGST both can be utilized for the payment of output IGST, ठीक है। ओके सर, अब मान के चलो मुझे आउटपुट सीजीएसटी भरने का है। अगर आउटपुट सीजीएसटी भरना है तो सबसे पहले घर पे देखेंगे सर, घर पे देखेंगे यानी सबसे पहले मैं देखूंगा कि इनपुट सीजीएसटी है क्या। अगर इनपुट सीजीएसटी है बिल्कुल एडजस्ट कर लो। सर अगर नहीं है, इनपुट सीजीएसटी नहीं है, तो मैं थोड़ा आजू बाजू देखूंगा, आजू बाजू में क्या इनपुट आईजीएसटी मदद करने आएगा, क्या इनपुट आईजीएसटी मैं एडजस्ट कर सकता हूं to pay off output CGST? जी हां, बिल्कुल कर सकता हूं। आईजीएसटी बड़ा फ्रेंडली नेचर का है, ये हर जगह एडजस्ट कर लेता है, लेकिन सेंट्रल और स्टेट एक दूसरे को सपोर्ट नहीं करते। यानी आउटपुट सीजीएसटी देने का है, मेरे पास ना इनपुट सीजीएसटी है और ना ही इनपुट आईजीएसटी है, तो क्या मैं एसजीएसटी से मदद की उम्मीद रखूं इनपुट एसजीएसटी? नहीं, ये नहीं हो सकता। आप इनपुट एसजीएसटी को यूज नहीं कर सकते to pay off your output CGST, ठीक है। और इसी तरह से अगर आउटपुट एसजीएसटी भरना है, सेम इसी तरह से पहले घर पे देखो भाई, सबसे पहले तो देखो इनपुट एसजीएसटी है क्या, अगर है तो एडजस्ट कर लो, अगर नहीं है तो आजू बाजू में देखो, अब यहाँ पे कौन फ्रेंडली है, आईजीएसटी। तो आईजीएसटी को बिल्कुल आप एडजस्ट कर सकते हो, input IGST can definitely be utilized for payment of output SGST, ठीक है।
लेकिन फिर से अब सेंट्रल के पास जाओगे तो सेंट्रल बोलेगा देख मैंने तेरे से मदद मांगा था, तूने मदद दिया क्या? नहीं ना, अब मैं भी नहीं देता, जा, right. So output SGST can not be utilised from input CGST, ठीक है। तो ये बात को ध्यान रखना है। अब इसके ऊपर जो क्वेश्चंस है, चाहे वो जर्नल एंट्री के हो या आरटीपी वाला हो या वो ट्रायल बैलेंस का हो या वो फाइनल अकाउंट्स का हो, ये क्वेश्चंस के लिए मैंने ऑलरेडी कवर अप करवा दिया था एक वीडियो में हमारे प्रैक्टिस सेशन में। तो अगर आप लोगों ने अभी तक उसे रिवाइज नहीं किया, प्लीज गो टू हमारे ही channel CA foundation, uh, vsmart channel में आप जाइए और वहां पर जाकर आपको ये नजर आ जाएगा। तो वहां पर आप लोग जाके इसे रिवाइज कर लो। और अगर आपने देख लिया तब तो बल्ले बल्ले, फिर तो I am 100% sure that you are पूरी तरह से confident and you are looking for it कि जीएसटी के ऊपर क्वेश्चन जरूर आए, ठीक है। So I hope this helped you a lot, ठीक है। बहुत कम टाइम में हमने पूरा जीएसटी के बारे में डिस्कस कर लिया, राइट। तो अब हम लोग रुकते हैं, मिलते हैं अगले वीडियो में। Okay, bye bye.